आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को पोटो टाइप PCB और जीरो PCB के बारे में कुछ कमपरिजन बताऊंगा कि आपके लिए कौन सा PCB सबसे बेस्ट होगा आपके काम के अनुसार तो अगर आप जानना चाते हो तो इस वीडियो को आखिर तक देखते रहे हैं वीडियो पसं PCB है और यह जो PCB है यह हमारा जीरो PCB है सबसे पहले मैं आप लोग को जीरो PCB के बारे में बताना चाहूंगा कि यह PCB मैंने डिजाइन या तायर किया था जब मैं कॉलेज में पड़ता था और इसको मैंने प्रोजेट के लिए यूज किया था थाडियर में तो इस PCB का एक ही सेंटेज है इस पोटोटाइप PCB का और यह जो पोटोटाइप PCB देख सकते हो ज्यादा फ्लेक्सिवेल होने के कारें यह ज्यादा स्ट्रॉंग नहीं है अगर किसी भी चीज का थोरा सा ज्यादा इसके स्ट्रेस या फोर्स लगेगा तो यह जल्दी से तूट जाएंगे और क्रियाख हो जाएंगे और अगर हम यह जो पोटोटाइप PCB की बात करें तो अगर आपने पोटोटाइप PCB डिजाइन करना सीख लिया तो मैंने में आप लाखों रूपीज कमा सकते हो PCB डिजाइन करके तो सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा देना चाहूंगा कि मैंने जो PCB डिजाइन किया हूं यह जो दोनों PCB है देख रहे होंगे यह दोनों मैंने डिजाइन किया हूं और उसके अलाबा मेरे पास और कूछ PCB है जो कि मैंने डिजाइन किया हूं यह जो देख सकते हो PCB मैंने खुद ही डिजाइन किया हूं और अगर आप PCB डिजाइन सीखना च जाएंगे तो घर्बनेने के कोई टेंशन नहीं है आप जाके वह सारी वीडियो से देख सकते हो तो आप बात करते हैं कि पोटोटाइप PCV का अडवेंटेज क्या है क्यों हम पोटोटाइप PCV को बनाएंगे तो यहां पर देखिए यह जो हमारा PCV यह फोट चैनल रिले मोडियूले जिसको आप काफी जगा पर इस्तिमाल कर सकते हो अगर आप एक इलेक्ट्रोनिक स्टूडेंट हो तो और आप इलेक्ट्रोनिस में इंट्रेस्ट रखते हो तो तो देखिए यह जो PCV मैंने डिजाइन किया हूं इस PCV को डिजाइन करने में म इस PCV को प्रिंट करा सकते हो और आप मार्केट में सेल कर सकते हो जैसे कि मैंने इस PCV को डिजाइन किया हूं तो मेरा इस PCV में जो खर्च हुआ है मेरा 2 घॉनट टाइम लगा है और 10 PCV को प्रिंट कर वाने के लिए मुझे 5 डॉलर पड़ा है तो इस PCV को मतलब एक एक पी को बनाने में 1.500 से 200 के अंदर मतलब 200 भी नहीं लगेगा 1.500 के अंदर ये PCB हमारा complete हो जाएंगे वरकर मार्केट में इसको आप बेज सकते हो 300 से 400 रुपीज के अंदर अब देख सकते हो पूरा डबल में आप इसको बेज सकते हो तो इस तरीके से आप काफी पैसा कमा सकते हो PCB डिजाइन करके इस वीडियो का बनाने का मकसद यह था कि जो लोग ileg electronics field में नया आ रहा है या electronics को लेके परहाई कर रहा है तो मैं कहना चाहूंगा कि परहाई के साथ साथ आप PCB डिजाइन करना भी सिख लिजिएगा और हर एक PCB को तो प्रिजाइन करने के लिए आपको कौन-कौन से चीज के उपर ध्यान में रखना होगा इसके बारे में मैंने पूरा डिटेल में वीडियो बना के रखा हूँ आपने जाके देख लिजेगा इस वीडियो को एड में या डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे तो आप सारे प्रियल इसको जाके चेक कर लिजिएगा और यह जो मेरे सर्किट बनाया हूँ यह है बैटरी लेवेल इंडिकेटर यानि कि अगर आपके पास एक 12 बोल का बैटरी है चायबो लिथियामान बैटरी हो चायबो लेड ऐसे बैटरी हो और उस बैटरी के अंदर कितने परसेंटेज चार्ज है उसको चेक करने के लिए मैंने इस सर्किट को डिजाइन किया हूँ तो इसके ओपर आपको वीडियो बहुत ही जल्द मिलेंगे कि किस तरीके से मैंने इसको डिजाइन किया हूँ तो जुर रहें मेरे साथ थैंक्यू गाईस हम फिरें मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू बाई बाई